आपको यह Japanese YouTuber तो ज़रूर याद होगा इसका नाम कोहे है यह इंडिया में रहता था और इंडिया का खाना ट्राइ करता था और उस पर अपना रियक्शन देता था इसी से अपना पूरा पैसे कमाता था और इसी से अपना घर चलाता था इंडिया में हर होने वाली घटना पर यह रियक्ट करता था और इसी से इसकी जिन्दगी चलती थी पर आपको यह खावत तो याद होगी कि कुट्टे को खीर नहीं पच्छती तो इसने आज यूट्यूब कर दिया है और अपने इंस्टाग्राम पर स्टोरी दाल के बताता है बाइबाई यूट्यूब बाइब कर दिया है आप इसके वारे में क्या सोचते कमेंट बॉक्स में जरूर अपनी राय बताए चैनल को सब्सक्राइब